तो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Microsoft Word में शॉर्टकट की की मदद से कैसे यूज करते हैं Format Painter। आपने पहले Format Painter नॉर्मली यूज किया होगा, लेकिन आज हम जानेंगे कि उसके लिए शॉर्टकट की क्या है। तो आपके सामने दो अलग-अलग पैराग्राफ हैं। पहले वाले पैराग्राफ पे मैंने कुछ फॉर्मेटिंग की हुई है, आप देख सकते हैं येलो कलर से हाईलाइट किया हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ है, इटैलिक स्टाइल है और जो टेक्स्ट का कलर है वो रेड है। नीचे वाले में एकदम सिंपल फॉर्मेटिंग है। तो अगर हम पहले वाले पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग नीचे वाले पे अप्लाई करना चाहते हैं तो हमें सिंपल अपना कर्सर यहाँ रखना होगा। जहां की भी आप फॉर्मेटिंग अप्लाई करना चाहते हैं वहां पर अपना कहीं पर भी बीच में कर्सर रख दीजिए। उसके बाद Ctrl+Shift के साथ आपको सी प्रेस करना है, ठीक है, Ctrl+Shift के साथ सी प्रेस करना है। तो देखिए मैंने Ctrl+Shift और सी प्रेस कर दिया है। अब जहां पर आप ये फॉर्मेटिंग अप्लाई करना चाहते हैं सिंपल उसको सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, सिंपल सेलेक्ट करना है। अब आपको Ctrl+Shift के साथ वी प्रेस कर देना है, बस इतना ही करना है। तो आप देख रहे हैं कि फॉर्मेटिंग कॉपी हो गई। तो ये बहुत आसान तरीका है Format Painter यूज करने का Microsoft Word में।